triangles क्योंकि ये शब्द देखिए इसमें try है, try का मतलब है 3, triangles मतलब 3 से बना हुआ है, 3 angle, इसके बारे में काफी बात हम कर चुके हैं, देख देख दिख भी चुके हैं काफी example, और जो close figure होता है जिसमें 3 intersecting line होती है, देखिए 1 intersecting line, 2 intersecting line, और आपकी 30 intersecting line, जब ये 3 intersecting line आपस म आपके एक figure बनाती है, उसको हम कहते हैं triangle, try मतलब होता है 3, triangle के 3 side होते हैं, 3 angle होते हैं, 3 vertices होते हैं, अब देखिएगा, अगर मैं इस तरीके से एक triangle बनाऊ, इसमें, इस triangle ABC में, यहाँ पर AB, ये AB हुआ, इसको सी करें तो ये AB, ये AC, ये AB और ये BC, ये आपके 3 sides हो गया है, ये angle A, ये angle B, और angle C, 3 angle हो गया, और ये उसको पर A, B और C, ये 3 vertices हो गया, अब थोड़ा सा congruence देखेंगे, 2 triangle या 2 shape अगर एकदम same है, सब चीज़े उनकी same है, तो हम कहते हैं कि वो congruent है, बिलुकु सेम होने चाहिए चीज़े, और कुछ properties देखेंगे, triangles की, inequalities भी ये